ये सबसे पहले तो उम्व पर आले इस्वर के प्रती आभार व्यक्त करते हैं कि भगवान जानते हैं इस्वर जानते हैं कि कितना निर्दोस हैं और आज मान लिजिए तो उनके प्रती हम आभार व्यक्त करते हैं दूसरे तरफ हम बिहार सरकार मानिया मुखमंतरी जी के प्रत हो कॉलेज हो अपने पिता के लिए यह मांगे दूसरे तब हमारे समर्थक जो हैं सुब्चिंतक जो हैं ठंधा गर्मी धूप दूल की परवाह किए बिना हर समय हमारे सुख दुख में सामील हुए हमारे हर कारी करम में सामील हुए तो यह सभी लोग धन्यवाद के पातर हैं और यह बहुत ही हमारे लिए बहुत खुसी कपल है तो उसको बयान नहीं कर सकते हैं सब्दों में आनन्द मोहन जी के बाहर आने से बिहार में सियासत काफी तेज हो गई है क्या लगता है आगे क्या रहेगा आप लोगों का रूख उनका पॉलिटिकल इस्टैंड क्या होग कि नपक लूख लिए आप कुछ सकते हैं तो हम वह दे सकते हैं आनन्द मोहन जी का हूं तो यह कहेंगे कि जो घर आएंगे तो हम लोग औले तो यह उली डिवाली साहरा हमारी बचों हमारी बाद कहीं हुए हमारी कोई बात नहीं हुए हैं Kennet Tea कि निखले हैं क्योंकि अभी कुल देवी का पूजा होता है भगवती का पूजा होता है उसमें करने के लिए लोगों ने काफी क्यारी कर रखी है यहां पर आने की क्या सुचना है आनल मुहन का क्यों कि यह पैतरी का आवास है और कुल देवी है और मांगली कार्ज है तो आना ही है तो निश्चित रूप स चाहेंगे और क्या आप लोगों का स्टेंड है लेकिए हमारी जो हम लोग का इसमें मतलब की जब जी कृष्ण नहीया जी की हत्या हुई तो दो परिवार ने सबसे ज्यादा किया जैसे मेरा भी यहां पर आनंद मोहन जी के लिए भी सब लोग जानते हैं कि निर्दोस हैं सु हमेशा गलत का विरूद किये हैं तो वो जेल चले गए कानून का हम लोगों ने पालन किया कोट का अदेश का पालन और दूसरे तरफ जो है उमा कृष्ण नहीं जी जिनका सुहाग उजर गया एक इमानदार अफसर थे जी कृष्ण नहीं जी तो हमें भी काफी धर्द है कि अगर ये घटना ये घटना हम लोग के सामने में होती आनन्द महां जी अगर सामने में होते तो ऐसी घटना नहीं होने देते अपनी जान पर भी खेल के हम लोग जी कृष्ण नहीं की रक्षा करते की कोसिस करते निश्चित हम लोग के सामने में नहीं हुई लेकिन जो भी ह हुआ कोट का आदेश का पालन करके 15 साल का वक्त कम नहीं होता है जेल में विताए हम लोग एक एक दीन को इंतिजार किये हम 15 साल जग के हमारी बच्चों ने हमारी समर्थक ने 15 साल जगा है और एक एक दीन को हम लोग ने ये किये हैं होली दिवाली दसरह कुछ मना नहीं इस कि जैसे भगमान राम 14 साल के बाद बन भास से लोटेंगे घर तब खुसियाली मनेगी तो इस तरह से अब आ रहे हैं तो यह हमारे समर्थकों के लिए बच्चों के लिए सभी लोगों के लिए खुसी की बात है बिहार में बिहार के सरकार की इस फैसले की काफी आलोचना हो रही है कि दवाब में उन्हें निकाला गया अपराधी प्रविर्थी के थे क्या कहना चाहिए गाप इस पर क्योंकि बीजेपी काफी जादा विरोत कर रही हैं इनके रहाई का अब देखिए आप लोग अपराधी प्रविर्थी के कह रहे हैं अपराधी प्रविर्थी कहिए तो बात हमारे समने में कम से कम मत कहिए यह गलत बात जो है वो अपराधी कभी थे ही नहीं जो जेपी आंदोलन के उपज रहे हैं स्वतंता से ननी परिवार से उपजे हैं अ सभी लोग वह तो क्या करने वाले तो यह कि और जो काफी लोगों ने तो जो बोल रहे हैं आप पाख्च भी पाख्च हो सभी लोगों ने एक इक्षा व्यक्त किये हैं, घर पे आया करके भी सव्यक्त किये हैं, कि वो निर्दोस उन्हें निकलना चाहिए, इन्हें बिहार सरकार को निकालना चाहिए, सभी लोग तो बोल रहे थे, अगर आज सुप्रीम कोट और है कोट के आदेश पर, अगर बिहार सरका एकानून में विया है तो कानून में एक रुपता हुआ। कौन सा गलत कमई है यह तो सुप्रीम कोट का अधेस था नििर्देस था हाइकव क्वाट का निर्देस ता ना जो कानून ग tob उत्तर प्रदेश में जो दिल्ली में जो बाकी श्टेट में हो विहार में लागू हो और उन्होंने लागू किया है तो यह तो सागत ही ओक दम है तो उसी के तहाद 37 बंदी जो है निकल ले उसमें आनन्द मोहन जी भी है अगर मुखा मिलता है आप लोगों को तो जी कृस्ट जी के प्रती हमारी पूरी साहनूब होती है क्योंकि उन्होंने अपना सुहाग खोया है और मेरे पती में सुहागीन होते हुए 15 साल से बिना पती की रही हूं यह निर्दोस हैं निर्दोस रहें सभी लोगोंने आवाज उठाया उमा कृस्ट नहीं होगा तो एक बार अगर उनकी इच्छा होगी तो जरूर मिलेंगे क्योंकि सिंपेथी तो हमारा है ही अगर इच्छा होगी तो मिलेंगे लेकिन वहाँ जहां पर यह घटना हुआ एक बार उनको अपने लोगों के द्वारा भी विजिट कराना चाहिए कि सच्चाई क्या है सच्चाई क्या हुआ ब जटना होई थी और वहाँ पड़ जो जो है फाय यार यह सहब वह सारे लंभी बाते हैं वह सारे पोइंट है वह सारे यह उसमें हम नहीं जाना चाहते हैं यह खुसी benefits है और हम चाहेंगे कि जैसे भगवान राम के लोटने से हुआ था तो उसी तर से आज आनन्द मौंजी जब निकल ले और दूसरी बात हम एक और बात कहेंगे भगवान राम का बनबास से लोटने की तो कहानी सब लोग जानते हैं लेकिन किसी ने पूछा कि उर्मीला की पृति के दिल पे क्या भी जो पती के संघर्स में बाधा भी नहीं बनी अपना ससुराल परिजन सब का सेबा करते हुए 15 साल तक धहर से इंतजार की पती का तो आज ठीक हूं हमें वैसा ही महसूस हो रहा है तो आईए सब लोग इस खुसी में सामील होईए आप लोग भी मिठाई कहाईए और खुसी क इस रहाई पो राजनीती करन भी किया जा रहा है इसको लेकर आप क्या कहिएगा आनन्द मुहन का आगे का पॉलिटिकल करियर क्या होगा आप चाहते हैं कि वो फिर से आए चुनाओ लड़े पुर्वसान सद रहें बड़ा राजपूर्ट वोट बैंक आपके पीछे है ते ऐसे ही बीद गया अब बहुत कम समय जीवन का रहा है तो बच्चों में समर्थक में पड़िवार में वो बाटे और नमग रोटी ही खाएं तो सुक्चैन से रहें यह हमारा यह सोज है